हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? I hope कि आप ठीक होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं QUADRILATERAL. तो हम बात करते हैं QUADRILATERAL की। इसके पहले हमने आपसे ट्रायंगल डिस्कस किया था और डिफरेंट टाइप के पॉइंट्स भी डिस्कस किए थे। अब हम आप बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में QUADRILATERAL यानी कि चतुर्भुज के बारे में। तो पहले बात करते हैं चतुर्भुज क्या होता है, इसके बाद में इसके टाइप्स के बारे में हम बात करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों QUADRILATERAL जो होता है चतुर्भुज, मतलब चार भुजाओं से घिरी आकृति हमारी क्या हो जाएगी, चतुर्भुज। यानी कि अब देखो यहाँ पे चार point भी रहेंगे, ठीक है, चार point होंगे। इन चारों पॉइंटों को मिलाने वाली चार रेखाएं भी होंगी। देखिए अब यहाँ पे अगर हम डेफिनेशन को और थोड़ा क्लियर करें तो कुछ इस प्रकार से हम कह सकते हैं, यदि चार बिंदुओं को चार लाइन सेगमेंट के द्वारा मिलाने पर बंद आकृति हमारा चतुर्भुज कहलाती है। ठीक है, अब देखो चतुर्भुज ए बी सी डी, चतुर्भुज में चार कोण होते हैं और चार भुजा होती है, यानी कि four sides and four equal sorry four sides and four angles होते हैं एक QUADRILATERAL में। ठीक है, चतुर्भुज में चार कोण, चार वर्टेक्स, चार साइड होते हैं। और अब हम इसकी परिभाषा की बात करते हैं। चार बिंदुओं को जब चार लाइनों द्वारा मिला के एक बंद आकृति बनाई जाती है वो हमारा चतुर्भुज। आकृति क्यों बोलते हैं उसको समझो। देखो, और रेखाखंड क्यों बोल रहे हैं, ठीक है, चार बिंदुओं को चार रेखाखंडों द्वारा मिलाने पर बंद आकृति का निर्माण हमारा चतुर्भुज कहलाती है। तो बंद आकृति और रेखाखंड ही बार बार क्यों बोल रहे हैं? बोले कि हमने बोले देखो चार point तो हमने ले लिए, ठीक है, मैंने माना कि चार point ये ले लिए। अब अगर मैं रेखाखंड नहीं बोलता तो लाइनों को तो मैं ऐसा भी जोड़ सकता हूँ, बना QUADRILATERAL नहीं बना। इसीलिए कहते हैं चार बिंदुओं को चार रेखाखंडों द्वारा जोड़ने पर। अब लाइन क्यों नहीं बोला? लाइन नहीं बोल सकते क्योंकि लाइन की हमको एक डिफाइन ही नहीं है ना, को कहाँ से कहाँ तक जाएगी, हम जोड़ेंगे कहाँ से। इसीलिए कहते हैं चार बिंदुओं को चार रेखा खंडों द्वारा जोड़ने पर जब बंद आकृति होती है वही हमारा QUADRILATERAL कहलाता है। बंद आकृति नहीं तो मैंने बोला ठीक है चार बिंदु ले लिए, ये चार बिंदु हैं, चार बिंदुओं को चार लाइनों द्वारा जोड़ दिया। मैंने बोला कि ये जोड़ दिया और ये जोड़ा और ये जोड़ा, ये तो बंद बंद आकृति हुई क्या, आकृति बंद हुई क्या, नहीं हुई ना, तो ये हमारा QUADRILATERAL नहीं कहलाएगा, इसलिए हम बंद आकृति भी बोलते हैं। अब बोलोगे कि बंद आकृति क्यों बोला जाती है, तो ये आप समझ में आए होंगे। अब आप समझ में आ गए होंगे कि हम चार बिंदु क्यों बोलते हैं और चार रेखा क्यों बोलते हैं और बंद आकृति क्यों बोलते हैं, ठीक है। मतलब अब हम इंग्लिश में थोड़े बात करते हैं, हालांकि अच्छी नहीं है, हंसीएगा नहीं। देखिए, if have four points join by the use of four line segments, four line segment make a complete figure that known as a quadrilateral, ठीक है। चार बिंदुओं को जब आपस में चार रेखाओं द्वारा जोड़ा जाता है, एक बंद आकृति का निर्माण होता है, वह QUADRILATERAL कहलाता है। साथ में इन सारों एंगलों को अगर प्लस किया जाए तो angle one plus angle B plus angle C plus angle D equal to होता है थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री। इसीलिए कहते हैं चतुर्भुज के चारों कोणों का योग होता है तीन हंड्रेड थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री, मतलब तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होता है, वो हमारा QUADRILATERAL कहलाता है। तो अब हम बात करते हैं type of quadrilateral. Type of quadrilateral की बात करें तो फाइव टाइप्स ऑफ QUADRILATERAL और एक सिक्स्थ भी है, ठीक है, जिसे हम Kite के नाम से जानते हैं। ये एक rhombus के जैसा ही होता है, पर थोड़ा इसकी प्रॉपर्टी अलग होती है, इसलिए भी ये भी एक QUADRILATERAL में ही काउंट किया जाता है। फाइव टाइप्स के QUADRILATERAL कौन कौन से होते हैं? Square होता है, rectangle होता है, Parallelogram होता है, rhombus होता है और Trapezium होता है, ठीक है। ये पतंग एक rhombus के ही प्रकार का होता है। फिर भी अगर हम टाइप के अगर हम उसको भी टाइप में ले लिए हैं तो ये सिक्स प्रकार के क्वाड्रिलेटर्स होते हैं, जो कि ये लिख रखे हैं, आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं पहला QUADRILATERAL Square यानी कि वर्ग। ऐसा QUADRILATERAL, ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों भुजाएं आपस में बराबर हो, जिसके आपस में विकर्ण बराबर हों और जिनके कोण नब्बे डिग्री के हों, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री के हों, वो हमारे क्या कहलाता है, Square कहलाता है, ठीक है। Square, ये हम एक Square बना रखा है, ए बी सी डी एक Square है, इसमें angle A, angle B, angle C, angle D दे रखा है और ए सी और बी डी हमारा दो डायगोनल है। अब इस प्रकार से हम प्रॉपर्टी कुछ लिख रखे हैं, इसको हम आप मैं आपको समझा देता हूँ, आप इसको नोट कर लीजिएगा और अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मेन बात यही है, ठीक। अब मैंने बोला कि एक आपको एक फिगर ड्रॉ कर रखा है, A B C D is a type of quadrilateral. यहाँ पे लिख देते हैं QUADRILATERAL कौन सा है, ए बी सी डी हमारा जो है यहाँ पे quadrilateral A B C D, ये क्या है, Square है, ठीक है। ये QUADRILATERAL का कौन सा टाइप है, Square वाला। अब इसमें क्या होता है, इसमें जो साइडें हैं A B B C C D D A, ये क्या होती हैं, साइडें होती हैं, QUADRILATERAL की साइडें हैं ये, जो कि आपस में बराबर होंगे, ठीक है, ठीक है। ये पैरेलल का साइन होता है, यानी कि समांतर का साइन होता है, मतलब ए बी समांतर डी सी, ए डी समांतर बी सी। देखिए ए डी समांतर बी सी और डी सी समांतर ए बी, ये चीज़ें समझ में आनी चाहिए आपको। देखिए सेकंड सेकंड क्या है, इसमें आपको सारे एंगल जो angle A, angle B, angle C, angle D, ये सब एंगल आपस में बराबर होते हैं और कितने डिग्री होते हैं, नब्बे डिग्री के। हम डायगोनल्स के, डायगोनल्स क्या होते हैं, सीट्स को मिलाने वाली जो लाइन होती है ठीक है, ये शीर्ष को ए सी से मिलाया, एक शीर्ष को सी शीर्ष से मिलाते हैं तो वो हमारा डायगोनल बन जाते हैं। बी डी, बी को डी से मिलाते हैं तो ये हमारा एक डायगोनल, मतलब ए सी और बी डी दो डायगोनल हैं इस फिगर में, ठीक है। तो ये दो दोनों डायगोनल आपस में बराबर होते हैं और साथ ही साथ ए सी है ना, ये बी डी पे परपेंडिकुलर होता है। परपेंडिकुलर का मतलब होता है लंबवत होना, यानी कि 90 डिग्री का कोण बनना, ठीक है। तो यहाँ से ये दो चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए, ए सी बी डी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, साथ में ये अगर परपेंडिकुलर हैं तो 90 डिग्री कोण बन जाएंगे। ये देखो 90 डिग्री का एंगल बन जाएगा इस पर। अगर मैं एंगल ओ की बात करूँ, एंगल ओ, एंगल ओ मतलब ये वाला एंगल, ये तो पूरा अगर डिटेल में लिखना चाह रहे हो angle A O B equal to कितना हो जाएगा 90 डिग्री। ये बोलूँ angle C O D, angle C O D, angle C O D मतलब एंगल ओ, एंगल ओ, ये सब भी 90 डिग्री हो जाएंगे, ठीक है। ये एंगल 90 डिग्री, ये एंगल भी 90 डिग्री, ये एंगल भी 90 डिग्री, ये एंगल भी 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। क्यों होगा? क्योंकि इनके दोनों डायगोनल एक दूसरे को परपेंडिकुलर पे बाइसेक्ट करते हैं, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं, 90 डिग्री का एंगल बनता है। परपेंडिकुलर का मतलब 90 डिग्री एंगल बनना, ठीक है। अब हम बात करते हैं अगले प्रॉपर्टी की। एक प्रॉपर्टी और आप यहाँ सीख लीजिए जो कि इस पर लिख नहीं रखा है, अगर आप उसको फिफ्थ नंबर भी देंगे तो कोई गलत नहीं है, ठीक है। फिफ्थ नंबर ये कि यहाँ पे जो इनके एंगल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, मतलब बाइसेक्ट करना मतलब दो बराबर भागों में डिवाइड होंगे। ए सी दो बराबर में टूट जाएगा, कौन कौन से, कौन कौन से, ए ओ बराबर ओ सी, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम बी डी को बी, ये हो गया बी, ये हो गया डी, इसको दो बराबर भागों में तोड़े तो कौन सा हो जाएगा, ओ बी बराबर ओ डी, मतलब इनके जो डायगोनल समद्विभाजक होते हैं, ठीक है। डायगोनल समद्विभाजक मतलब बाइसेक्टर होते हैं। बाइसेक्टर का मतलब होता है दो बराबर भागों में बांट देना। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं rectangle के बारे में। Rectangle क्या होता है? Rectangle एक प्रकार का चतुर्भुज होता है जिसमें अपोजिट साइड्स बराबर होती हैं और समांतर होती हैं, जिसके डायगोनल्स बराबर होते हैं, जिसके प्रत्येक कोण 90 डिग्री के होते हैं, ठीक है। Rectangle is the type of quadrilateral. In this in this quadrilateral has the opposite sides are equal and parallel and its diagonal are equal. Triangles has a 90 degree. A B C D, ये हमारा एक प्रकार का rectangle हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा ये rectangle, A B C D क्या होगा, rectangle होगा, मतलब आयत।
A B C D is a rectangle. In this rectangle has opposite sides are parallel and equal, opposite sides are parallel and equal, equal and parallel, ठीक है। And its angles, each and every angles has a 90 degree, angle A, angle B, angle C, angle D 90 degree, ठीक है। तो प्रत्येक कोण 90 डिग्री के हो गए और साथ में ए सी बी डी इसके जो डायगोनल होंगे वो भी इक्वल होंगे, डायगोनल भी आपस में यानी कि विकर्ण आपस में बराबर होंगे, ए सी बी डी बराबर होंगे। साथ में ए सी बाइसेक्टर होता है और बी डी भी बाइसेक्टर होता है। अगर मैं बोलूँ यहाँ पे जिसको मिड point ओ है तो ए सी को अगर हम बाइसेक्टर करें, बाइसेक्ट करें, दो बराबर भागों में डिवाइड करें तो ए सी बराबर ओ सी हो जाएगा और बी डी को दो बराबर भागों में तोड़ें तो ओ बी बराबर ओ सी, मतलब कि जो ये दोनों के डायगोनल होते हैं एक दूसरे को मध्य बिंदु पे प्रतिच्छेद करते हैं यानी कि काटते हैं मध्य बिंदु यहाँ पे, ठीक है। ये इन दोनों का मध्य बिंदु ये हो जाएगा, मतलब कि ये इसके बराबर हो जाएगा और ये इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ लाइनों का मतलब आपको समझा देता हूँ। पहली लाइन का मतलब है जो पहली लाइन है ना, यहाँ पे एक लाइन क्रॉस की गई है तो ये लाइन एक लाइन है, तो इसका मतलब ये हुआ सीधा सा कि ये इसके बराबर हो गया। यहाँ पे डबल है तो मतलब डबल वाली डबल के बराबर है, ठीक है। ट्रिपल वाली ट्रिपल के बराबर है, फोर्थ वाली फोर्थ के बराबर है, ठीक है। मतलब ये एक साइड हो जाएगी, ये एक साइड हो जाएगी, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर, ये इसके बराबर। अब हम बात करते हैं Parallelogram के बारे में, ठीक है। Parallelogram क्या होता है? Parallelogram is the type of quadrilateral. In this quadrilateral has the opposite sides are parallel and equal and its diagonal not equal and opposite angles are equal, ठीक है, and its opposite angles are equal. और बाकी प्रॉपर्टी यहाँ से हम आपको बता देंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं हिंदी में डेफिनेशन की। तो ऐसा चतुर्भुज, ऐसा चतुर्भुज जिसके अपोजिट साइड्स पैरेलल और बराबर हो, वह साथ में उसके अपोजिट एंगल भी आपस में बराबर हों, ऐसा चतुर्भुज हमारा कौन सा हो जाएगा? Parallelogram, यानी कि समांतर चतुर्भुज रखा है। अब इसके बारे में आपको बता देते हैं। ए बी सी डी ये हमारा एक प्रकार का क्या है? Parallelogram है, यानी कि समांतर चतुर्भुज है, जिसमें ए बी बराबर होगा डी सी के, बी सी बराबर होगा ए डी के, और ए बी पैरेलल होगा डी सी के, बी सी पैरेलल होगा ए डी के, ठीक है। ये चीज़ लिख रखी है, ठीक है। अब एंगल ए बराबर एंगल सी, एंगल ए बराबर ये पूरा एंगल हो जाएगा आपका, ये पूरा एंगल ये पूरे एंगल के बराबर होगा, ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के बराबर होगा। मतलब ये ऐसा मैं कह, कहना चाहूँ तो इसमें ये बात गलत नहीं है, ठीक है। ये इसके बराबर हो जाएगा, ये इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ठीक है, opposite angles are equal, diagonals are not equal, ठीक है। इसके जो डायगोनल्स होते हैं वो इक्वल नहीं होते, बराबर नहीं होते हैं, और इनके जो डायगोनल्स होते हैं ना, वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। समद्विभाजित मतलब दो बराबर भागों में विभाजित विभाजित करते हैं। मतलब ये इसका डायगोनल है और ये इसका डायगोनल है, इस ये डायगोनल इस डायगोनल को दो बराबर भागों में डिवाइड करेगा, ये इतने बराबर इतने में, और ये वाला डायगोनल, ये वाला डायगोनल, जो ये वाला डायगोनल है इस डायगोनल को दो बराबर भागों में, ये डायगोनल और इस डायगोनल में डिवाइड कर देगा। ये लिख रखा है, ठीक है। रम्बस, रम्बस क्या होता है इसके बारे में। रम्बस एक प्रकार का चतुर्भुज होता है जिसके चारों भुजाएं आपस में बराबर होते हैं और इसके डायगोनल आपस में बराबर नहीं होते हैं। Rhombus is a type of quadrilateral. In this quadrilateral has a all sides are equal and its diagonals are not equal. और कुछ प्रॉपर्टी इसमें दे रखी है, इसको आप नोट कर लीजिए अच्छे से, मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जो in this rhombus, in this quadrilateral A B D C बराबर होंगे, ए बी डी सी बराबर होंगे, यानी कि सारी साइडें आपस में बराबर होंगी, और साथ में ए बी डी सी के समांतर होगा और ए डी बी सी के समांतर होगा, ए डी बी सी के समांतर, डी सी बी ए के समांतर या ए बी के समांतर, और साथ में इसके जो डायगोनल्स होंगे आपस में बराबर नहीं होंगे, और इसके जो डायगोनल्स होंगे एक दूसरे को परपेंडिकुलर, यानी कि एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, ठीक है। ये इसके बराबर होगा, ये इसके बराबर होगा, ठीक है। समद्विभाजित डायगोनल्स इसके एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, मतलब ये इसके बराबर और ये इसके बराबर हो जाएगा, बट ये इसके बराबर नहीं होगा, इतना ध्यान रखना ना, ये इसके बराबर नहीं होगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा आप। और हम क्या कह सकते हैं, इसको इसके बराबर बता सकते हैं, इसको इसके बराबर बता सकते हैं, और ये एंगल, ये एंगल नब्बे डिग्री, सारे एंगल नब्बे डिग्री हो जाएंगे, ये भी नब्बे डिग्री, ये भी नब्बे, एक दूसरे इसके जो डायगोनल होते हैं एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, मतलब कि समद्विभाजक तो होते हैं, साथ में एक दूसरे के परपेंडिकुलर भी होते हैं। इस चीज़ के परपेंडिकुलर का मतलब नब्बे डिग्री का कोण बनना, मतलब कि अगर मैं आपको ये सीधे से बोलूँ कि एंगल ए ओ बी या एंगल ए ओ डी, या बोलूँ मैं एंगल डी ओ सी, या बोलूँ एंगल कौन सा बी ओ सी, ये सारे एंगल नब्बे डिग्री के बराबर होंगे। ये चीज़ का आप विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। Angle A O B, angle A O C, A O D, D O C, B O C बराबर, ये सारे एंगल बराबर होंगे, मतलब ये एंगल नब्बे डिग्री, ये एंगल नब्बे डिग्री, ये एंगल नब्बे डिग्री, ये एंगल नब्बे डिग्री, सारे एंगल नाइन्टी डिग्री के होंगे। और इसके डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, मतलब ये एंगल इसके, ये, ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर, ये लिख रखा है, आपस में बराबर हो जाएंगे। हम बात करते हैं नेक्स्ट टाइप के QUADRILATERAL को, जो कि है Trapezium. Trapezium मतलब समलंब चतुर्भुज, ऐसा चतुर्भुज जिसकी भुजाओं का, विपरीत भुजाओं का एक जोड़ा, विपरीत भुजाओं का एक जोड़ा समांतर हो बट वो इक्वल ना हो, वह चतुर्भुज हमारा क्या कहलाता है, समलंब चतुर्भुज कहलाता है, ठीक है। जो कि ए बी सी डी हमारा क्या है, एक समलंब चतुर्भुज है, ठीक है। समलंब चतुर्भुज यहाँ लिख देता हूँ मैं, समलंब चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज। तो यहाँ पे हमारा समलंब चतुर्भुज कौन सा है, ए बी सी डी हमारा समलंब चतुर्भुज है। तो डेफिनेशन की बात करते हैं, भुजाओं का एक जोड़ा समांतर हो बट उसके साइडें इक्वल ना हो, ठीक है, और जो दूसरे भुजाओं का दूसरा जोड़ा होता है वो अनइक्वल होना चाहिए, ठीक है। Opposite sides are parallel but not equal of a quadrilateral that known as trapezium. भुजाओं का एक जोड़ा समांतर हो बट उसके साइड्स आपस में बराबर ना हो, तो ऐसा चतुर्भुज हमारा क्या कहलाएगा, Trapezium कहलाएगा। Only, only have one pair of, one pair of opposite sides, one pair of opposite, one pair of opposite sides are parallel. भुजाओं का एक ऐसा जोड़ा जो आपस में समांतर हो बट इक्वल ना हो, ठीक है। Only have one pair of opposite sides are parallel of a quadrilateral, ठीक है, that known as a trapezium, यानी कि समलंब चतुर्भुज, ठीक है। लास्ट टाइप पतंग के बारे में, Kite के बारे में आपसे डिस्कस करते हैं। देखिए दोस्तों, एक QUADRILATERAL हमने बना रखा है, A B C D is a kite. यहाँ पे जो हमारा QUADRILATERAL A B C D क्या होगा, ये होगा Kite. Kite यानी दो समान भुजाएं को जो सम्मुख असमांतर भुजाएं होती हैं वो हमारा Kite कहलाता है। दो समान भुजाओं के सम्मुख असमांतर भुजाएं ये हमारे Kite कहलाएगी, ठीक है। ये होगी डेफिनेशन Kite की। और इसमें क्या क्या है, ए बी बराबर ए डी होगा, ए बी बराबर जो होगा ए डी होगा, और साथ में बी सी बराबर होगा डी सी, बी सी बराबर डी सी होगा, साथ में एंगल बी बराबर होगा एंगल डी के, ठीक है। अब ये एंगल ए बराबर एंगल सी नहीं होगा, इतना याद रखना है ना आपने, तो एंगल ए बराबर एंगल सी भी बोल देंगे तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है।
ये विशेष ध्यान रखिएगा आप, ये दोनों आपस में बराबर नहीं होंगे, ठीक है। बट ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके साइड बराबर होता है, ठीक है। ये वही, ये पतंग होती है, ठीक है, वही जो चौदह जनवरी को सब उड़ाते हैं वही वाला पतंग है। जो इसके डायगोनल्स होते हैं A D sorry A C और बी डी, ये एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर होते हैं। या तो आप बोलो B D perpendicular A C, perpendicular का मतलब सीधा हो गया नब्बे डिग्री का कोण बनना, यहाँ पे नब्बे डिग्री के एंगल बनेंगे। आप फिर ये यहाँ पे ये नहीं कह सकते हैं कि ए ओ, अगर मैं बोलूँ इसको यहाँ पे A O not equal to O C, ठीक है, इतना विशेष ध्यान रखिएगा इस चीज़ का। और डी ओ ओ बी के बराबर ये नहीं होगा, ठीक है, इतना ध्यान रखना। डायगोनल पहली बात तो इक्वल भी नहीं होते हैं, A C not equal to B C आपको लिख रखा है, यहाँ पे लिख देते हैं A C not equal to B C, कहाँ लिखा जाए भाई, यहाँ लिख दिया जाए A C not equal to B D. ये दोनों आपस में बराबर नहीं होते हैं, बट एक दूसरे के ऊपर परपेंडिकुलर होते हैं, बाइसेक्ट करते बाइसेक्ट करते हैं पर बाइसेक्टर नहीं होते, ठीक है। बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, बाइसेक्ट करने में काटना होता है, और साथ में ओ ए बराबर ओ सी नहीं होगा और ओ डी बराबर ओ बी नहीं होगा, ठीक है। आप इस विशेष का इस चीज़ों का विशेष ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें लिख रखी हैं, आप उतार लीजिएगा। I hope कि आपको ये सारी चीज़ समझ में आ गया। अब हम बात करते हैं थोड़ी सी इसके पूरे ओवरव्यू के बारे में। देखिए हमने वन बाय वन सारा Square पढ़ा, rectangle पढ़ा, Parallelogram पढ़ा, rhombus पढ़ा और Trapezium पढ़ा, Kite पढ़ा, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने वन बाय वन आपसे डिस्कस कर लिया है। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो होगा पॉलीगॉन, साथ में इनके में जो सिमिलैरिटी होती है, ये सारे जो टाइप्स होते हैं ना, इनमें कुछ सिमिलैरिटी होती है। मतलब अगर मैं कहूँ एक मैं तो Square एक प्रकार का rectangle होता है कि नहीं, इस प्रकार में इसके बारे में मैं आपको अगले वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। और साथ में rectangle एक प्रकार का Square होगा कि नहीं, इसके इसके बारे में ये सारी चीज़ें, और rhombus एक प्रकार का Square होगा कि नहीं इसके बारे में, और या Square एक प्रकार का rhombus होगा कि नहीं होगा, ठीक है। Square को आप rhombus कह सकते हो, ठीक है, बट आप rhombus को Square नहीं कह सकते हो। ये क्यों नहीं कहेंगे वो वीडियो में बताएंगे, ठीक है। Parallelogram को आप, जो Parallelogram है ना, Parallelogram को rectangle को आप Parallelogram कह सकते हैं, rectangle को आप Parallelogram कह सकते हो, बट Parallelogram को आप rectangle नहीं कह सकते हो। ये आप बताया जाएगा जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसके बारे में। इस इनके बारे में जो रिलेशन होता है ना, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, और साथ में उसमें आपको पॉलीगॉन क्या होते हैं उसके बारे में डिस्कस कर दिया जाएगा। I hope दोस्तों आपको ये एक्सप्लेनेशन एक्सप्लेनेशन आपको समझ में आया होगा। आप ध्यान से समझेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएगी। वीडियो को देखेंगे पूरा तो कुछ ना कुछ चीज़ें सीख के जाएंगे, ठीक है। तो I hope कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। तो बताइएगा कैसा लगा आपको वीडियो, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएंगे कैसा लगा। तो मिलते हैं दोस्तों इसी के साथ में अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय Shree Radhe.